Hello and welcome friends, आज का ये वीडियो Microsoft Excel का है और एक्सेल में खास क्या है, क्या सीखने वाले हैं, आइए आपको बताता हूँ। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर टाइप्स लिखा हुआ है और यहाँ पर कुछ कीबोर्ड्स के नाम लिखे हुए हैं और कुछ सीपीयूज के नाम लिखे हुए हैं, ठीक है। अब सीपीयू में देखिए डेल का सीपीयू है, लेनोवो का i5 है, आसूस का सीपीयू है, ठीक है। इसके अलावा HP i7 core processor जो है उसके लिए सीपीयू है, ठीक है। और यहाँ पर कीबोर्ड्स के भी अलग अलग वेराइटीज आती हैं, तो इसमें आईबाल का कीबोर्ड है, लेनोवो का कीबोर्ड है, HP का है, QHMPL का है, ठीक है। तो ये अलग अलग वैरायटी के कीबोर्ड्स हैं। तो हम ये चाहते हैं ना कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये मैंने सेलेक्ट किया है सीपीयू, ठीक है, इसके लिए ड्रॉप डाउन बनाया है। और यहाँ पर अगर मैं देखिए क्या होता है, अगर मैं कीबोर्ड्स को सेलेक्ट करता हूँ तो देखिए कीबोर्ड में क्या क्या नाम है, आईबाल है, लेनोवो है, HP है, QHMPL है। तो यहाँ पर आते हैं नेम में, तो आप देखेंगे कि नेम में वही वही नाम दिखाई पड़ेंगे केवल जो कि कीबोर्ड के हैं, जैसे आईबाल है, लेनोवो है, HP है, QHMPL है। लेकिन अगर यही मैं यहाँ पर चेंज कर देता हूँ, देखिए यहीं पर चेंज कर देता हूँ, नीचे नहीं जाता हूँ, यहीं पर चेंज कर देता हूँ, सीपीयू कर दिया मैंने। अब जैसे ही मैंने सीपीयू किया तो देखिए यहाँ पे सीपीयू का नाम देखिए ना, सीपीयू वाला नाम, तो देखिए डेल है, लेनोवो i5 है, आसूस है, HP i7 है, तो वो सारे नाम आपको यहाँ पे डिस्प्ले हो रहे हैं, ठीक है। तो अगर ऐसा करना चाहते हैं तो आपको बनाना चाहिए सर्चेबल ड्रॉप डाउन, ठीक है, जो किसी एक Dependable searchable drop down बनाना चाहिए आपको। और वो कैसे बनेगा वो आपको बताऊंगा। फिलहाल के लिए अगर आपको ये जानना है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं अभी नेक्स्ट वीडियो बना देता हूं इसके लिए। Thank you.